हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel career junction पर। मैं ओम सिंह आपका अपने YouTube channel पर स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोग को विदित होगा कि हम नंबर सिस्टम की सीरीज लेकर के चल रहे हैं और आप लोगों ने पिछले वीडियो पर बहुत प्रेम और स्नेह बनाए रखा है, इसलिए मैं आशा करूंगा कि आप भी आगे और बनाए रखेंगे। तो चलिए हम चलते हैं अपने टॉपिक पे। और मेरा जो पहला टॉपिक था, आपने देखा था कि नंबर सिस्टम में हम सबसे पहले आप देखें कि नंबर सिस्टम हमारे कितने प्रकार के आए, तो नंबर सिस्टम चार प्रकार के आए, ऑक्टा, हेक्सा, डेसिमल और आपका द्विपद्धति है जिसको क्या बोलते हैं, बाइनरी सिस्टम बोलते हैं। तो इन पद्धतियों में हम पढ़ते हुए जब आगे की तरफ बढ़े तो हमारी मैथमेटिक्स क्या थी कि वो डेसिमल नंबर पर आधारित है। और हम अगर कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे तो हमको दो ही सिस्टम पढ़ना पड़ता है। पहला सिस्टम आपका डेसिमल सिस्टम, जिसमें 10 संख्याएं अर्थात 10 डिजिट होती हैं, जो जीरो से स्टार्ट होती हैं और 9 पर जाकर के ख़त्म हो जाती हैं। इसी तरीके से जो दूसरा सिस्टम बोला गया उसको क्या बोला गया, बाइनरी सिस्टम, जिसको हम कंप्यूटर की भाषा भी बोल सकते हैं। यहाँ पे केवल दो डिजिट होती हैं, इसलिए इसको दो अंकीय पद्धति के अंतर्गत मानते हैं। देखिए नंबर सिस्टम हमारा क्या हुआ कि जब स्टार्ट हुआ, या हमने वीडियो के लास्ट में हम पढ़े थे कि ट्विन प्राइम नंबर क्या होता है, तो ट्विन प्राइम नंबर के आगे की अगर हम बात करें तो जो हमारा अगला टॉपिक होगा वो टॉपिक होगा आपका क्या, परफेक्ट नंबर। परफेक्ट नंबर। अब देखिए सर, परफेक्ट नंबर क्या होता है? परफेक्ट नंबर को बोला जाता है पूर्णकालिक संख्या। क्या बोला जाएगा भैया? पूर्णकालिक संख्या। अब देखिए पूर्णकालिक संख्याओं को जानने से पहले आपको दो चीजें जानने की आवश्यकता है। पहली आपको जानना है कि फैक्टर क्या होता है, फैक्टर, और दूसरा क्या होता है, मल्टीपल। अब देखिए अगर हम आपसे फैक्टर की बात करें तो इसको बोलते हैं गुणनखंड, और अगर हम मल्टीपल की बात करें तो इसको क्या बोलेंगे, गुणज। अब ध्यान दीजिएगा, अगर मैं किसी भी एक पर्टिकुलर संख्या को लूं, जैसे मान लो हम एक संख्या ले लिए, क्या 12 ले लिए। अगर इस संख्या को ध्यान से समझिएगा कि 12 क्या है, 12 एक प्रकार की संख्या है। अगर मैं आपसे पूछूं कि 12 का गुणनखंड क्या-क्या हो सकता है, तो ध्यान दीजिएगा किसी भी संख्या का जो गुणनखंड होता है वो उस संख्या से हमेशा क्या होगा, या तो इक्वल होगा या तो उससे क्या होगा, छोटा होगा। कभी भी गुणनखंड संख्या के मान से बड़ा नहीं हो सकता है। तो इसका मतलब ये हो गया सर कि 12 का गुणनखंड कौन-कौन हो सकता है। गुणनखंड मतलब दो चीजें आपको ध्यान में रखनी है। पहला चीज तो ये ध्यान देना है कि गुणनखंड दी गई संख्या का अगर गुणनखंड है तो वो संख्या से बड़ा कभी नहीं हो सकता है। वो या तो संख्या के मान के बराबर होगा या तो संख्या के मान से क्या होगा, छोटा होगा। अब देखिए और दूसरी बात, पहली बात तो आपने जाना क्या होगा, या तो बराबर या तो छोटा होगा। दूसरी बात यह है कि ऐसी संख्याएँ जो 12 के बराबर हो या 12 से छोटी हो, ऐसी संख्या जो इसको एग्जैक्ट डिवाइड कर दे, उसी को उसका क्या बोलेंगे, गुणनखंड बोलेंगे। जैसे जैसे अगर हम बात करें कि 12 को कौन-कौन संख्याएँ काट सकती हैं, तो पहली संख्या तो एक काटेगी, दूसरा दो काट देगी, तीसरा तीन से विभाजित होगा, चौथा चार से, और आपकी पांचवी क्या होगी, छठी से, छह से, और बारह जो है बारह से स्वयं से विभाजित हो जाएगा। तो बारह के ये कितने गुणनखंड हैं, एक दो तीन चार पांच छह। बारह के कितने गुणनखंड हैं, छह। और ये छह गुणनखंड जो हैं इस बारह को क्या कर देंगे, एग्जैक्ट डिवाइड कर देंगे। तो मतलब आपके अंदर में दिमाग में एक चीज क्या हुआ कि देखो जो गुणनखंड हुआ वो संख्यात्मक मान के तो पहले तो बराबर हुआ, और ये इस संख्या से हमेशा क्या हुआ, छोटा ही हुआ। मतलब गुणनखंड, खंड मतलब क्या होता है, भाग, छोटा सा टुकड़ा। तो जब खंड होगा तो बारह से तो बड़ा हो नहीं सकता है, बारह का ही कोई भाग होगा या तो बारह स्वयं होगा। तो गुणनखंड आपके इस तरीके से होते हैं। ऐसी संख्याएँ, ऐसी संख्या दी गई संख्या को जिसको आ, ये नंबर जो है डिवाइड कर रहे हैं, इसलिए इन सारे नंबरों को क्या बोला गया, इसका गुणनखंड बोला गया। जैसे अगर मैं कहूं कि सात क्या इसका गुणनखंड हो सकता है, तो सात इसका गुणनखंड नहीं हो सकता, क्योंकि सात भले बारह से छोटा है लेकिन सात इसको पूरा डिवाइड नहीं कर पाएगा या विभाजित नहीं कर पाएगा, इसलिए सात इसका गुणनखंड नहीं होगा। दूसरी बात, अगर हम गुणज की बात करें तो गुणज का मतलब ये होता है कि जैसे कोई संख्या मान लो जैसे पांच है, अगर मैं पांच का गुणज अर्थात मल्टीपल चाहूंगा तो इस संख्या को जब मैं नेचुरल नंबर से गुणा करते हुए आगे की तरफ बढ़ूंगा, इसी नंबर को मतलब पांच को ही देखो, नेचुरल नंबर क्या होती है, एक से स्टार्ट होती है, अर्थात ऑल पॉजिटिव नंबर आर क्या होते हैं, ऑल पॉजिटिव नंबर ऑल क्या होते हैं, वो सारे के सारे क्या होते हैं, नेचुरल नंबर होती हैं, प्राकृतिक संख्याएं होती हैं। जैसे चार हुआ, पांच हुआ, फिर छह हुआ, डॉट डॉट। हम इनफाइनाइट तक की अगर बात करें, जब किसी संख्या को हम नेचुरल नंबर से गुणा करते हैं या गुणा करते हुए जाते हैं तो जो उनका प्रोडक्ट अर्थात जो उनका रिजल्ट प्राप्त होता है प्रोडक्ट का, वही क्या कहलाता है, उसका मल्टीपल। जैसे पांच का मल्टीपल पांच होगा, दस होगा, पंद्रह होगा, बीस होगा, पच्चीस होगा, ऐसे तीस होगा, डॉट डॉट क्या होंगे, इनफाइनाइट होंगे। तो इसका मतलब ये हो गया कि आपने यहां से रिजल्ट क्या पाया, रिजल्ट ये था कि गुणनखंड जो होते हैं वो क्या होते हैं, सीमित होते हैं। गुणनखंड क्या होते हैं भैया, सीमित अवस्था में होते हैं, लेकिन गुणज क्या होते हैं, असीमित अवस्था में होते हैं। इसलिए इसलिए हमको यहाँ पे तो विशेष मतलब इससे नहीं है, हमको मतलब किससे है, फैक्टर से। तो फैक्टर आपको समझ में आ गया होगा कि फैक्टर में दो चीजें होती हैं। पहला चीज, जिस संख्या का फैक्टर हमको चाहिए वो संख्या के बराबर हो सकता है एक फैक्टर, और फैक्टर जो होंगे उस संख्या से हमेशा क्या होंगे, छोटे ही हो सकते हैं, कभी बड़े नहीं होंगे। लेकिन मल्टीपल क्या होते हैं, संख्या के बराबर भी हो सकते हैं और संख्या से बड़े हो सकते हैं। मल्टीपल कभी भी संख्या से छोटा नहीं हो सकता है। तो आप लोगों को ये चीजें समझ में आ गई होंगी। इसका काम यहाँ पे लगने वाला है परफेक्ट नंबर पे। देखिए, अगर हम परफेक्ट नंबर की बात करें कि परफेक्ट नंबर वास्तव में होते क्या हैं, तो परफेक्ट नंबर को जानने के लिए आपको सबसे पहले ध्यान दीजिए, जैसे आपके सामने कोई संख्या हो, जैसे अगर हम बात करें कि परफेक्ट नंबर, तो 2018 तक, 2018 तक केवल इक्यानवे, सॉरी, केवल इक्यावन परफेक्ट नंबर की खोज हुई है। कितने? इक्यावन परफेक्ट नंबर की खोज हुई है और की खोज हुई है, खोज हुई है। वो इक्यावनवा परफेक्ट नंबर क्या था? इक्यासी पच्चीस था। और आप जानते हैं कि <clears throat> अगर हम परफेक्ट नंबर की बात करें तो परफेक्ट नंबर 6 होगा, 28 होगा और आपका 496 होगा, डॉट डॉट इक्यासी पच्चीस, मतलब ऐसे ही करके क्या है इक्यावन। जब आप लोग नेट पे जाएंगे परफेक्ट नंबर की लिस्ट आप ढूंढेंगे तो आपको वहां पे मिलेगा कि टोटल हमारे कितने हैं परफेक्ट नंबर। हमारे पास केवल इक्यावन परफेक्ट नंबर हुए हैं। 2018 में इक्यावनवां परफेक्ट नंबर खोजा गया, जो संख्या का मान क्या था, इक्यासी पच्चीस था। और ये cgl में क्वेश्चन पूछा जा चुका है 2018 के cgl में, चूंकि 2018 की एक करंट की घटना थी कि जब परफेक्ट नंबर की खोज होते होते जब हम इक्यावन तक पहुंचे तो आप जानते हैं कि जो इक्यावनवां परफेक्ट नंबर था वो क्या था, इक्यासी पच्चीस था। तो ध्यान रखिएगा कि परफेक्ट नंबर को हम जाने कैसे। देखिए परफेक्ट नंबर यही चार ठू याद कर लीजिए, बहुत ज्यादा पूछेगा, जैसे छोटे मोटे एग्जामों में पूछ लेता है छह अट्ठाईस या तो चार सौ छियानबे पूछेगा। और अभी तक SSC ने क्या पूछा है, इक्यासी पच्चीस पूछा है। क्यों पूछा है? क्योंकि 2018 की एक करंट की घटना थी और करंट में मैथ की दुनिया में केवल यही एक घटना घटित हुई जिसको क्या बोला गया, पूर्णकालिक संख्या, और 2018 में इक्यासी पच्चीस की खोज हुई, इसीलिए इसने एग्जाम में क्या किया, पूछ लिया। तो आप इन चारों डिजिट को याद रखिएगा, चारों नंबरों को याद करेंगे। कैसे याद करेंगे, छह अट्ठाईस फोर नाइन सिक्स और इक्यासी पच्चीस। अब देखिए, जैसे पेपर में मान लीजिए आपसे पूछा गया कि निम्न में कौन सा नंबर परफेक्ट नंबर है, तो आपको मान लो ऑप्शन दे दे दस, छह, बारह और मान लीजिए आठ दे दे, तो इसका कैसे, इसमें कैसे हम पहचानेंगे कि कौन परफेक्ट नंबर है? तो हमको याद होना चाहिए कि छः क्या है परफेक्ट नंबर है, अट्ठाईस क्या है परफेक्ट नंबर है, फोर नाइन सिक्स क्या है परफेक्ट नंबर, इक्यासी पच्चीस क्या है परफेक्ट नंबर है। तो देखिए ध्यान से, अगर मैं बात करूं कि दस परफेक्ट नंबर है कि नहीं है, तो इसको कैसे कैसे सिद्ध किया जाए, तो ध्यान दीजिए। सबसे पहले हम दस को, दस का क्या निकालेंगे, फैक्टर निकालेंगे। तो दस का फैक्टर का मतलब ऐसी संख्याएं जो दस को काट दें, पूरी तरीके से विभाजित कर दें या डिवाइड कर दें, तो ऐसी संख्याएं हमारे पास कौन-कौन सी हैं। पहला तो आपका एक होगा, और क्या होगा, दूसरा दो होगा, तीसरा क्या होगा, पांच होगा, और इसके बाद लास्ट वाला सबसे नंबर कौन होगा, दस होगा। तो आप जानते हैं कि किसी भी संख्या के जो गुणनखंड होते हैं, एक तो स्वयं होता है, एक तो एक अवश्य स्वयं होगा, एक स्वयं होगा, और एक क्या होता है, एक होता है। बीच में जो भी होते हैं उसको हम लोग ढूंढ लेते हैं। अब देखिए इसमें क्या होगा कि परफेक्ट नंबर वही नंबर होंगे जिनके गुणनखंडों का योग, लेकिन कौन-कौन से गुणनखंड, जो दी गई संख्या, जिस संख्या का परफेक्ट नंबर पूछ रहा है उस संख्या के स्वयं का गुणनखंड छोड़ करके आगे के जितने गुणनखंड, जितने फैक्टर हैं, उनका यदि योगफल, उनका यदि योगफल संख्यात्मक मान के बराबर हो गया तो वो संख्या क्या होगी, परफेक्ट नंबर होगी। जैसे पांच दो सात एक आठ, अब यहां पे देखो क्या दस के बराबर ये हुआ, तो ये दस के बराबर नहीं हुआ, तो इसलिए दस भी क्या है, परफेक्ट नंबर नहीं है। इसलिए यहां पे हम कह देंगे कि निम्न में कौन सा परफेक्ट नंबर है, तो हम कहेंगे कि दस क्या है, परफेक्ट नंबर नहीं है। अगर हम बारह की बात करें तो बारह को कौन-कौन सी संख्याएं काट सकती हैं, तो एक काटेंगे, दो काटेंगे, इसके बाद तीन भी काटेगा, चार भी काट देगा, और ये संख्या छह से भी डिवाइड होगा, और किससे डिवाइड होगा, बारह से भी डिवाइड हो जाएगा। तो हमने बताया कि स्वयं का फैक्टर छोड़ करके और जितने बाकी फैक्टर हैं उनका सम अगर संख्या के बराबर हो गया तो संख्या क्या होगी, परफेक्ट नंबर होगी। जैसे one plus two plus three plus four plus six, तो कितना हो गया, छः चार दस, तीन तेरह, दो पंद्रह, एक सोलह। तो क्या देखो बारह की ये बराबर है, तो बारह के बराबर नहीं है, तो ये भी परफेक्ट नंबर नहीं होगा। तो यहाँ पे बारह भी परफेक्ट नंबर नहीं होगा। अगर हम आठ की बात करें, जैसे अगर आठ की बात करें कि आठ क्या है, तो देखिए आठ को कौन-कौन काटेगा, एक काटेगा, दो भी काट देगा इसको, और चार भी काटेगा, और कौन विभाजित कर देगा, आठ भी विभाजित कर देगा। तो परफेक्ट नंबर की वही बात कि स्वयं वाले गुणनखंड को छोड़कर बाकी अगर नंबरों का सम कर दें, अर्थात चार धन दो धन एक, चार दो छह एक सात, क्या ये आठ जो है सात के बराबर होता है, तो नहीं होता है, तो ये भी नहीं दे पाया, तो इसलिए आठ भी परफेक्ट नंबर नहीं है। तो परफेक्ट नंबर कौन होगा, परफेक्ट नंबर छह होगा। कैसे होगा, इस चीज को आइए समझ लेते हैं।
देखिए ध्यान से इसको, अगर मैं छह के बारे में बात करूं तो सबसे पहले हमने बताया कि छह का क्या निकालना है हमको, छह के पर, छह के क्या निकालने हैं, गुणनखंड निकालने हैं। तो छह के कौन कौन से गुणनखंड होंगे, तो छह को एक काट देगा, दो काटेगा, तीन काट देगा, और कौन काटेगा भैया, और आपका सिक्स काटेगा। इसके अलावा और कोई भी इसके न, आ, किस इसके जो है आ, जो फैक्टर हैं इसके और कोई नहीं होंगे। कौन कितने फैक्टर होंगे, चार फैक्टर होंगे। तो वही शर्त यहाँ पर भी है कि स्वयं का गुणनखंड छोड़ दीजिए और बाकी जितने गुणनखंड हैं इनका योगफल अगर संख्या के बराबर आ गया तो वो संख्या क्या होगी, परफेक्ट नंबर। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे अगर तीन दो पाँच, पाँच एक छः, मतलब तीन धन दो धन एक बराबर कितना आ गया, छः। देखो इस संख्या के मान के क्या हो गया, इक्वल हो गया, इसलिए छः क्या हो गया, परफेक्ट नंबर हो गया। ऐसे ही अगर हम बात कर लें कि सर 28 कैसे परफेक्ट नंबर है, तो 28 के बारे में आइए वेरीफाई कर लीजिए कि 28 कैसे परफेक्ट नंबर है। तो 28 के क्या पता करना पड़ेगा, पहले तो आपको ये पता करना पड़ेगा कितने फैक्टर हैं। तो फैक्टर कौन होगा, एक काट देगा, दो इसको विभाजित कर देगा, तीन नहीं काट पाएगा, चार काट देगा, चार सत्ते अट्ठाईस, इसके बाद सात भी इसको काटेगा। और इसके बाद हम अगर बात करें तो सात के बाद हमें लगता है कि चौदह होगी, जो चौदह इसको काट पाएगी, चौदह दुनाई अट्ठाईस, और चौदह के बाद स्वयं क्या है, अट्ठाईस ही इसको डिवाइड कर पाएगा। और हमें नहीं लगता कि इसमें कोई भी संख्या जो है इसको और डिवाइड करने वाली हो। तो हम कह सकते हैं कि अट्ठाईस के कितने परफेक्ट होंगे, आ, कितने फैक्टर होंगे, तो तीन तीन छह फैक्टर होंगे। तो वही शर्त यहाँ पर भी है कि स्वयं का फैक्टर छोड़ करके आगे के फैक्टरों का यदि सम संख्या के बराबर हो गया तो जो दी गई संख्या है वो संख्या क्या होगी, परफेक्ट नंबर होगी। तो जैसे देखो one plus two plus four plus seven plus four चौदह, तो कितना हो गया, सात चार ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह एक चौदह, और चौदह इधर, टोटल कितना हो गया अट्ठाईस। तो यहाँ पे देखो संख्यात्मक मान के बराबर हो गया, इसलिए इन संख्याओं को क्या बोलेंगे, परफेक्ट नंबर बोलेंगे। तो फिर वही बात है कि परफेक्ट नंबर कितने हैं, तो टोटल हमारे यहाँ परफेक्ट नंबरों की खोज अभी तक कितनी हुई है, इक्यावन परफेक्ट नंबर की खोज हुई है 2018 के डाटा के अनुसार। तो ध्यान रखिएगा कि परफेक्ट नंबर 6, 28, 4, 9, 6, इक्यासी, 25, ये परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो ये हमारा है परफेक्ट नंबर, तो याद रखिएगा, उम्मीद करते हैं याद रखेंगे आप लोग। चलिए हम थोड़ा सा यहाँ से बनने वाले एक आध क्वेश्चन की और बात कर लें कि कैसे क्वेश्चन आपका बन सकता है। तो आपने देखा कि परफेक्ट नंबर क्या थे, परफेक्ट नंबर वही नंबर थे कि जिनके स्वयं को गुणनखंड दी गई संख्या के गुणनखंड, जो संख्या के दे गए गुणनखंड हैं और स्वयं का गुणनखंड छोड़ करके के जितनी भी संख्याएं उनका सम अगर हम कर दें, जितने फैक्टर शेष बचते हैं उनका अगर योगफल संख्या के बराबर होगा तो वो क्या कहलाएंगे, परफेक्ट नंबर कहलाएंगे।
अब देखिए हम आगे की बात कर लें। अब नंबर सिस्टम में आप लोग सारी बेसिक चीजें जान चुके हैं नंबरों के बारे में कि कौन से नंबर कहाँ पे कैसे हैं। जैसे को प्राइम आपके जान चुके हैं, ट्विन प्राइम नंबर जान चुके हैं, सम विषम और परिमेय अपरिमेय, इन सारी चीजों की हमने चर्चा कर दी है। और हमने यह भी बताया है कि दो परिमेय और अपरिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय अपरिमेय संख्याएं हो सकती हैं। तो अब सारे क्वेश्चन जब हम बोर्ड पे डिस्कस करेंगे तो वहीं पर सारे डाटा की चर्चा कर लेंगे। आइए हम चलते हैं आगे की तरफ। देखिए अगर नंबर सिस्टम की बात करें तो नंबर सिस्टम में आप लोग, आपने अभी तक ये पढ़ा है कि नंबर क्या होते हैं, उनका क्लासिफिकेशन कैसे कैसे हुआ, इन सारी चीज़ों की हमने चर्चा ब्रीफली कर ली है। अब आइए हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ ही पे एक कंसेप्ट आता है नंबरों के बारे में कि नंबर को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है। तो देखिए नंबर आपके दो तरीके से डिवाइड होंगे। पहला आपका होगा क्या, जिसका नंबर का क्या होगा, फेस वैल्यू होगा, फेस वैल्यू। और दूसरा क्या होता है, प्लेस वैल्यू। अगर हम फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू की बात करें तो ध्यान से देखिएगा, प्लेस वैल्यू को बोलते हैं स्थानीय मान। क्या बोलेंगे, स्थानीय मान। और फेस वैल्यू को ही क्या बोलते हैं, जातीय मान बोलते हैं, जातीय मान। इसी को कई परीक्षाओं में अंकीय मान देकर के पूछ लिया है कि अंकीय मान क्या होता है, तो अंकीय मान को ही क्या बोलते हैं, जातीय मान। जातीय मान या अंकीय मान नाम से ही प-, पता होगा कि नंबर जिस फॉर्म में लिखे जाते हैं, जैसे उनका सिंबल होता है, उन्हीं नम-, उन्हीं नंबरों का वो क्या कहलाता है, फेस वैल्यू कहलाता है। प्लेस वैल्यू क्या होता है, जैसे कोई नंबर है, मान लीजिए अट्ठाईस पच्चीस, अट्ठाईस, इक्यावन हो गया, तो अगर मैं बात करूं कि इस नंबर का सबका क्या है, कोई ना कोई प्लेस होगा ना कि कौन सा नंबर किस प्लेस पे है। तो ध्यान दीजिएगा, एक क्या है, इकाई अंक पे है, पांच क्या है, दहाई अंक पे है, और आठ क्या है, सैकड़ा के स्थान पे है, और दो क्या है, हजार के स्थान पे है। तो ये क्या है, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार। तो ये इसका क्या है, स्थानीय मान है। अब देखिए जातीय मान की बात करूं या अंकीय मान या फेस वैल्यू की बात करूं, तो कोई संख्या किस फॉर्म में लिखी जाएगी, उसका सिंबल क्या होता है लिखने का। जैसे मैं आपसे कहूं ए कैसे लिखा जाएगा, ए, तो आपके दिमाग में आता है ए ऐसा होगा। बी कैसे लिखा जाए तो बी का कंसेप्ट ऐसे आता है। तो ये इसके क्या है, अंकीय मान। कैसे इसको लिखा जाता है वही उस संख्या का क्या कहलाता है, अंकीय मान या जातीय मान। तो उसी तरीके से अगर मैं पूछूं कि एक कैसे लिखेंगे तो वन ऐसे लिखेंगे, हंड्रेड कैसे लिखेंगे ऐसे लिखेंगे। सर ये बताओ पच्चीस कैसे लिखोगे, ऐसे लिखोगे, नौ कैसे लिखोगे ऐसे, ग्यारह कैसे लिखेंगे तो ऐसे लिखेंगे। तो मतलब ये सारी की सारी संख्याओं का लिखने का जो तरीका होता है, जो उनका सिंबल होता है, जो उनका कंसेप्ट होता है या मानसिक बिंब होता है, जो उनका संप्रत्यय होता है, वही वो क्या कहलाता है, उसका जातीय मान या अंकीय मान कहलाता है।
और इन संख्याओं में डिजिटों को, डिजिटों का क्या-क्या स्थान होता है, उनका क्या सिस्टम होता है, उसी को क्या बोलते हैं, स्थानीय मान। जैसे एक किस अंक पे है, इकाई पे, पांच क्या है, दहाई पे, आठ क्या है, सैकड़े पे है, और दो क्या है, हजार पे है। अब ये तो इनका हो गया स्थानीय मान। अब देखिए, जैसे मैं आपसे बात करूं कि ये बताइए एक का यहाँ पे स्थानीय मान क्या होगा, तो एक का स्थानीय मान क्या होगा, एक होगा। अच्छा भैया, पांच का स्थानीय मान क्या होगा, तो पांच के बाद जितने डिजिट होंगी उतना क्या बढ़ा देंगे, जीरो बढ़ा देंगे। तो पांच के बाद कितने डिजिट हैं, एक डिजिट है, तो एक जीरो बढ़ा। अच्छा, आठ का स्थानीय मान अगर मैं आपसे पूछूं तो आठ के बाद कितने डिजिट हैं, एक दो, तो कितना जीरो बढ़ेगा, दो जीरो बढ़ेगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि दो का स्थानीय मान प्लेस वैल्यू बताइए, दो के बाद कितनी संख्याएं, तीन संख्याएं हैं, तो हम कितना जीरो बढ़ा देंगे, तीन जीरो बढ़ा देंगे। यही इनका क्या होगा, स्थानीय मान होगा। अब देखिए, ये तो संख्या हो गई आपकी क्या, इंटीजर फॉर्म में। अगर यही संख्याएं हमारी डेसिमल फॉर्म में आ जाए, जैसे 25, आ, आपका मान लो दो सौ चौवन पॉइंट आपका टू हंड्रेड फाइव फोर, पॉइंट मान लीजिए फाइव, फाइव क्या इसको करिए थ्री और वन कर दीजिए, इसके बाद सेवन कर दीजिए। अगर मैं आपसे पूछूं कि इसमें बताइए तीन का स्थानीय मान क्या होगा, एक का स्थानीय मान क्या होगा, सेवन का स्थानीय मान क्या होगा, तो आपको थोड़ा सा इसको समझने की आवश्यकता है। अच्छा भैया, अगर मैं आपसे तीन का स्थानीय मान पूछूंगा तो आप ऐसे तीन लिख देंगे। देखिएगा, कभी भी ऐसा मत सोचिएगा कि सर यहाँ पे 2.000 लिखूं और आपसे मैं कहूं कि दो का स्थानीय मान बताइए, तो आपको एक दो के बाद कितने डिजिट है, तीन डिजिट है, तो आप यहाँ पे तीन जीरो लगा दीजिए, कह दीजिए कि सर दो का स्थानीय मान क्या होगा, दो हजार होगा, तो ऐसा रिजल्ट नहीं बनेगा। दशमलव के पहले, दशमलव के पहले जितनी संख्याएं होंगी उत, उसके अनुसार जीरो बढ़ेगा, लेकिन दशमलव के बाद जो संख्याएं होंगी उनका स्थानीय मान कैसे होगा, इस चीज को समझ लीजिए। जैसे मैं पूछूं कि यहाँ पे तीन का स्थानीय मान बताइए, तो तीन का देखो, अगर मैं दशमलव के पहले की संख्या की बात करूं कि यहाँ पे बताइए कि दो का स्थानीय मान क्या होगा, तो दो के बाद देखिए कितने डिजिट हैं, एक दो। अब ये मत सोचिए कि सर दशमलव के आगे तो तीन डिजिट हैं तो हम कह दें कि तीन दो पांच जीरो बढ़ेगा, ऐसा नहीं होगा। दशमलव के पहले कितने डिजिट हैं, दशमलव के पहले कितनी डिजिट हैं, ये इसके अनुसार चलेगा। तो दो का स्थानीय मान क्या होगा, एक दो, तो कितना जीरो, दो सौ। पांच का स्थानीय मान क्या होगा यहाँ पे, पचास। चार का स्थानीय मान क्या होगा, केवल चार होगा। लेकिन अगर मैं तीन के स्थानीय मान की बात करूं तो तीन का स्थानीय मान क्या होगा, देखिए दशमलव के बाद की संख्याओं का स्थानीय मान कैसे निकाला जाएगा, इस चीज को समझ लीजिए। जैसे देखिए दशमलव के बाद यहाँ पे देखिए तीन है, तो तीन कित, तीन के आगे कितने अंक पे दशमलव है, एक अंक पे, तो नीचे एक जीरो बढ़ेगा।
एक का स्थानीय मान अगर मैं पूछूँ तो एक के आगे कितना, कितने अंक पे दशमलव लगा है, तो देखिए एक एक दो, कितने अंक पे दशमलव लगा है यहाँ पे? दो, तो नीचे कितना जीरो, दो जीरो। ऐसे अगर मैं पूछूँ कि सात का स्थानीय मान पूछिए तो दशमलव कितने डिजिट पे है, एक दो तीन, तो कितने डिजिट पे है, तीन, तो यहाँ पे कितना जीरो बढ़ा देंगे, तीन जीरो बढ़ा देंगे। तो ये इनका हो गया कि कैसे स्थानीय मान निकालें, कैसे इनका जातीय मान निकालिए। और ध्यान दीजिएगा, जब भी संख्या का मैं स्थानीय मान के रूप में तोड़ूँगा तो उन स्थानीय मान का योगफल किसके बराबर आना चाहिए, उस संख्या के मान के बराबर आना चाहिए, तभी वो संख्या क्या होगी, एकदम सही होगी। जैसे जैसे देखिए दो का स्थानीय मान क्या होगा, तो दो हजार होगा सर, प्लस अगर मैं आठ का स्थानीय मान पूछूँ तो आठ सौ होगा, प्लस अगर मैं पांच का स्थानीय मान पूछूँ तो पचास के होगा, और प्लस एक का स्थानीय मान पूछूँ तो एक के बराबर होगा। और देखिए जब इन संख्याओं को जोड़ेंगे तो दी गई संख्या के मान के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। जैसे दो हज़ार में आठ सौ जोड़ेंगे तो अट्ठाईस सौ हो जाएगा, पचास जोड़े तो अट्ठाईस सौ पचास हो गया, एक जोड़े तो कितना हो गया, अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ इक्यावन, इसी संख्या के तो बराबर आया जब हमने इसको तोड़ा। तो ऐसे ही जब हम इसको तोड़ेंगे तो इसको कैसे लिखेंगे, ध्यान से समझिएगा। जैसे दो का स्थानीय मान क्या होगा भैया, दो सौ होगा, प्लस पांच का स्थानीय मान क्या होगा, पचास होगा, चार का स्थानीय मान क्या होगा, चार होगा, प्लस अगर मैं तीन का स्थानीय मान आपसे पूछूँ तो तीन का स्थानीय मान क्या होगा, तीन बटे दस, और तीन बटे दस को मैं क्या लिख सकता हूं, जीरो पॉइंट थ्री, और एक बटे सौ को क्या लिख सकता हूं, जीरो पॉइंट जीरो वन। क्योंकि नीचे जितना डिजिट हटेगा संख्या के ऊपर उतने अंक पे पॉइंट लगता है। जैसे दो जीरो हटाए तो दो आया आपका, एक जीरो हटाए तो एक आया। इसी तरीके से अगर मैं तीन जीरो हटाऊंगा तो कितने अंक पे दशमलव लगेगा, तीन अंक पे दशमलव लग जाएगा। तो इस संख्या को मैं क्या लिख सकता हूं, zero point three plus zero point zero one plus आपका जीरो पॉइंट जीरो सेवन। अब देखिए इस संख्या को अगर मैं इधर ला करके जोड़ूंगा तो देखिएगा इस संख्या के मान के बराबर हो जाएगा। जैसे दो सौ पॉइंट जीरो जीरो ऐसे बढ़ा दीजिए। इसके बाद क्या है, पचास है, पॉइंट जीरो जीरो हमने बढ़ा दिया। इसके बाद क्या है, चार, हमने पॉइंट लगाया, जीरो जीरो बढ़ा दिया। इसके बाद क्या है, पॉइंट थ्री, तो पॉइंट के नीचे पॉइंट और इसके बाद जस्ट थ्री है, तुरंत थ्री लिखिए। और यहाँ पे देखिए पॉइंट है, पॉइंट के बाद जीरो वन लिखा है, लिख दीजिए, इसके आगे जीरो बढ़ा दीजिए, कोई संख्या के मान पे फर्क नहीं पड़ता है। यहाँ पॉइंट लगा है, तीन डिजिट है, तो तीन डिजिट आ, कितनी डिजिट है, तीन डिजिट है, तो दो जीरो सात है तो दो जीरो सात कर दीजिए। अब इसको जोड़ लीजिए आप, जब इसको जोड़ेंगे तो यहाँ पे देखिए कितना आ जाएगा सात, और यहाँ पे कितना आ जाएगा एक, यहाँ पे कितना आ जाएगा थ्री, और जब इसको जोड़ेंगे तो कितना आ गया फोर फाइव टू। तो देखो दो सौ चौवन पॉइंट तीन एक सात, देखो यही संख्या तो थी। मतलब ये हुआ कि जब भी किसी संख्या का स्थानीय मान के रूप में रूपांतरण करेंगे रूपांतरण करेंगे तो उस संख्या का जो रूपांतरण रूप होगा उसका जब मैं योगफल निकालूंगा तो वो संख्या के मान के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो ये इसका स्थानीय मान का पूरा कंसेप्ट है। और जातीय मान तो आप जानते ही हैं, जैसे कोई भी संख्या आप दुनिया में लें, जैसे मैं कुछ भी पूछूं कि नौ क्या है, नौ का जातीय मान पूछिए तो आपके दिमाग में तुरंत मानसिक बिंब बनेगा कि सर नौ ऐसे बनता है। अगर मैं आपसे पूछूं सात का जातीय मान बताइए तो सात का सिंबल आपके दिमाग में पहले से बैठाया चुका है कि सात ऐसे होगा। लेकिन अगर बचपन में आपको बताया जाता कि सात ऐसे बनता है तो सात मैं बोलता तो सात आ जाए ऐसे बनाते, लेकिन सात पहले से क्या पढ़े हैं बचपन से, ऐसे पढ़े हैं, तो सात का मानसिक बिंब हमारे दिमाग में ऐसे आया। अब देखिए हम यहाँ से कुछ क्वेश्चन आप लोगों को उठाएंगे। ठीक है बच्चों, आइए देखिए, ये आपका पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे। स्क्रीन तो नहीं कह सकते क्योंकि हमारे पास स्मार्ट बोर्ड की कोई व्यवस्था तो है नहीं, तो व्हाइट बोर्ड पर ही हम आ, बनाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए, find the difference of place value of seven are then in five six seven point two seven one, अर्थात संख्या पाँच सौ सड़सठ पॉइंट टू सेवन वन में सात के स्थानीय मानों का अंतर क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए एक संख्या आपकी क्या है, five six seven point two seven one. अगर मैं आपसे कहूं भैया कि ये बताइए कि यहाँ पे सात है और यहाँ पे सात है और हमको सात के ही स्थानीय मानों का अंतर भी पूछा है, तो जरा ये बताइए अगर मैं आपसे पूछूं कि इस संख्या में सात का स्थानीय मान क्या होगा, तो आप कहेंगे सर सीधा सीधा सात होगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि इस वाले सात का स्थानीय मान बताइए, तो अभी हमने बताया था कि आप यहाँ पे ये देखेंगे कि कितने डिजिट पे दशमलव है, तो एक दो, कितना डिजिट पे है दो, तो नीचे कितना जीरो बढ़ेगा दो। अब हमसे पूछा है कि इस वाले सात का स्थानीय मान और इस वाले सात का स्थानीय मान के बीच में क्या होगा, अंतर पूछा है। अंतर मतलब ये होता है कि बड़ी राशि से छोटी राशि को क्या कर दो, घटा दो। तो इसको, इसी चीज को क्या बोलते हैं, अंतर बोलते हैं। मतलब वैल्यू हमेशा पॉजिटिव में लेनी है। अब देखिए ये सात है। अच्छा भाई अगर मैं सात बटे सौ की बात करूं तो सात बटे सौ को मैं लिख क्या सकता हूं, तो कहेंगे सर नीचे दो जीरो है तो ऊपर दशमलव आपकी कितनी संख्याओं पे लगेगी, कितने डिजिट पे लगेगी, तो दो डिजिट पे लगेगी। तो आप जानते हैं आपकी जो बड़ी संख्या होगी इंटीजर होगी, डेसिमल छोटा होगा, तो सात दशमलव जीरो जीरो पॉइंट जीरो सेवन।
अब देखिए यहाँ से ये संख्या क्या करेंगे, माइनस करेंगे और यहाँ से एक लेकर के जाएँगे उधार। तो यहाँ पे देखिए क्या हुआ, दस हुआ, दस से सात गया कितना आया तीन, यहाँ पे संख्या बनी नौ, यहाँ पे कितना आ गया नौ और सात यहाँ पे एक गया ही था तो कितना हुआ छह। तो इसका जो आंसर होगा वो आंसर कितना हो जाएगा सिक्स पॉइंट नाइन थ्री, इसका हो जाएगा राइट आंसर। अब देखिए इसी स्थानीय मान की ही कड़ी में हम अगले क्वेश्चन की बात कर लें तो आइए आपके लमसम पांच पांच क्वेश्चन है, चार से पांच क्वेश्चन, जिसका डिस्कशन हम इसी पे करेंगे। अब देखिए आपकी अगली संख्या है, जैसे अगर मान लीजिए आपसे हम कहें कि पच्चीस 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 ऐसे लिख दिया जाए और पूछा जाए कि मैं दो के दो के स्थानीय मान में दो के स्थानीय मान, जिसको क्या बोलेंगे प्लेस वैल्यू, प्लेस वैल्यू का मानों का, स्थानीय मानों का योगफल, योगफल क्या होगा, योगफल क्या होगा, क्या होगा। देखिए दूसरा मार्कर ले रहे हैं, थोड़ा सा ये अच्छा नहीं चल रहा है। देखिए अगर मैं इस संख्या में आपसे पूछूं कि जैसे संख्या 25 25 25 है, तो इसमें पूछा है कि दो के स्थानीय मान बताइए, तो यहाँ पे भैया कितने दो हैं, तो एक ये है, एक ये है और आपका ये वाला है। तो इस दो का प्लेस वैल्यू पहले बताइए क्या होगा। तो इस दो के बाद देखिए कहीं डेसिमल है, कहीं दशमलव है, नहीं है। तो दशमलव के पहले तो नीचे देखो यहाँ पे दशमलव लगा दूं, कितना जीरो बढ़ा दूं, इससे मान पे कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो हम दशमलव लेते ही नहीं है इसमें, क्योंकि ये इंटीजर पार्ट है। तो देखिए दो के बाद कितनी संख्या है, एक दो तीन चार पांच, तो कितना जीरो बढ़ा, पांच जीरो आपका बढ़ गया। अगर मैं आपसे बात करूं कि इस दो में बताइए, तो इस दो के बाद कितनी संख्याएं हैं, तीन, तो नीचे कितना बढ़ेगा, तीन। इस दो में देखिए कितनी संख्याएं हैं, दो के बाद तो एक संख्या है, तो इस वाले दो का स्थानीय मान कितना हो गया, दो लाख, ये कितना हो गया दो हजार, ये कितना हो गया बीस। अब इन्हीं का पूछा है, इन्हीं की प्लेस वैल्यूओं का क्या, दो के प्लेस वैल्यू का सम पूछा है, तो आप जानते हैं इसको लिखेंगे। कितनी, कितने जीरो हैं, पांच जीरो पांच हैं। इसमें कितने जीरो हैं, तीन, तो पीछे से तीन जीरो हमने लिखे, यहाँ पे संख्या लिख दी। इसमें कितने जीरो हैं, इतने। और जब हम इनका योगफल पूछ किए तो देखो जीरो आया, दो आया, जीरो आया, दो, फिर जीरो, फिर दो, तो देखो ये जो संख्या आई यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो दो के स्थानीय मानों का इस संख्या के अनुसार जो योगफल करेंगे वो आपका क्या आएगा, बीस बीस बीस, इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए हम अब दूसरे क्वेश्चन की चर्चा यहाँ पे करेंगे, तो इसको हम मिटा दे रहे हैं। दूसरा क्वेश्चन देखिए, अगर आपके बोर्ड की बात करें तो इस बोर्ड पे मैं लिखने जा रहा हूं, देखिएगा ध्यान से। यहाँ पे आपसे पूछा है कि संख्या, संख्या सात सौ उनतीस पॉइंट सात सौ उनतीस फाइव मतलब सात हजार दो सौ पंचानबे दशमलव तीन आठ दो में, में नौ तथा में नौ तथा आठ के स्थानीय मानों का अंतर क्या होगा? नौ तथा आठ के स्थानीय, स्थानीय मानों का अंतर क्या होगा? अंतर क्या होगा? अब देखिए अगर मैं यहाँ पे इस संख्या की बात करूँ तो संख्या हमारे पास क्या है, सात हजार दो सौ पंचानबे दशमलव तीन आठ दो। अब यहाँ पे देखिए नौ तथा आठ के स्थानीय मान पूछा है, तो यहाँ पे देखिए ये नौ है, इस नौ का स्थानीय मान क्या होगा, तो कहेंगे सर नौ ऐसे लिखा जाएगा, और नौ के बाद देखिए तुरंत एक संख्या है, दशमलव के पहले कितनी संख्या है, एक संख्या है, तो कितना जीरो बढ़ा, एक जीरो। और यहाँ पे आठ के स्थानीय मान की बात करूँ तो देखिए यहाँ पे दशमलव के बाद स्थानीय मान कैसे निकाला जाता है, तो देखिए कितने अंक पे दशमलव लगा है, दो अंक पे, तो नीचे कितना जीरो, दो जीरो बढ़ा देंगे। अब ध्यान दीजिएगा जब दो जीरो नीचे है, दो जीरो मैं हटाऊंगा तो ऊपर कितने डिजिट पे जीरो लगेगा, तो दो डिजिट पे आपका जीरो लग जाएगा। अब वही चीज यहाँ पर भी पूछ लिया है कि नौ के स्थानीय मान और आठ के स्थानीय मानों के बीच का अंतर क्या होगा, तो वही चीज अंतर में बार-बार कह रहा हूं कि अंतर का मतलब होता है बड़ी राशि से छोटी राशि को घटा दीजिए। तो यहाँ पे बड़ी राशि आपकी क्या होगी, नब्बे होगी, नब्बे पॉइंट जीरो जीरो आप कर दीजिए, और इसमें से पॉइंट जीरो एट क्या कर दीजिए भैया, सब्सट्रैक्ट कर दीजिए, अर्थात माइनस कर दीजिए, या आप कह सकते हैं घटा दीजिए। अब यहाँ से उधार लेके जाएंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, आठ दो दस, यहाँ पे नौ हो जाएगा, यहाँ पे नौ हो जाएगा, कितना आ गया आंसर, 89.92 इसका हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अभी बहुत हल्के क्वेश्चन है, अभी लास्ट में एक क्वेश्चन हम cgl का भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो स्थानीय मान में शायद पूछा जा चुका है। तो चलिए आगे की तरफ अब बढ़ते हैं, हम दूसरे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अब देखिए अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन कुछ इस तरीके से हमारे पास है। जैसे मैं आपसे कहूं कि संख्या, संख्या पच्चीस तिरपन पच्चीस सत्ताईस में पांच के, पांच के स्थानीय मान, पांच के स्थानीय मान एवं जातीय मान, एवं जातीय मान में, एवं जातीय मान में क्या अंतर होगा, क्या अंतर होगा, क्या अंतर होगा।
अब ध्यान दीजिए, संख्या हमारे पास क्या है, पच्चीस सत्ताईस। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे क्या कर रहा है, देखिए थोड़ा सा यहाँ पे आप इस दो को लिख दीजिए छः और ये आपका हो जाएगा सात। तो यहाँ पे मैं इसको लिख दे रहा हूँ छः सात। अब आपकी संख्या क्या हो गई, सही हो गया। अब देखिए यहाँ पे पांच के स्थानीय मान की बात करूं तो यहाँ पे पांच का स्थानीय मान क्या होगा, तो पांच का स्थानीय मान, तो पांच का स्थानीय मान अर्थात इसकी जो प्लेस वैल्यू होगी वो आपकी प्लेस वैल्यू क्या होगी, प्लेस वैल्यू यहाँ पे होगी पांच के बाद कितने जीरो हैं, तो पांच के बाद दो जीरो, दो संख्या है तो दो जीरो बढ़ा देंगे। और पांच का अंकीय मान अर्थात पांच का जातीय मान, तो जातीय मान आपका क्या होता है, फेस वैल्यू। क्या होता है, फेस वैल्यू। फेस वैल्यू का मतलब उसका चेहरा कैसे है। जैसे मैं पूछूं कि पांच बताइए आप कैसे लिखेंगे, तो उसका पांच का सिंबॉलिक फॉर्म क्या है, ऐसे है। तो ये पांच हो गया, ये पांच सौ हो गया, तो पांच का स्थानीय मान पांच सौ, पांच का जातीय मान पांच हो गया भैया। तो आपसे क्या पूछा है, डिफरेंस बताइए। तो डिफरेंस मतलब क्या, अंतर, बड़ी राशि से छोटी राशि क्या करेंगे, घटा देंगे। तो बड़ी राशि पाँच सौ है और इसमें से पाँच घटा देंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, फोर नाइन फाइव। यही इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। देखिए टेट सुपर टेट जैसे छोटे मोटे एग्जामों में यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। अभी धीरे धीरे हम लेवल की तरफ बढ़ेंगे, जीरो से हाई लेवल की तरफ, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अब देखिए अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये आपका कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है प्रश्न, जो आपका क्वेश्चन अगला लिखने जा रहा हूं। तो देखिए अगला क्वेश्चन है एक हजार, जैसे मैं कहूं एक हजार, जिस फॉर्म में लिखा था मैं उसी फॉर्म में लिख रहा हूं। एक हजार प्लस तीन सैकड़ा प्लस एक इकाई, नहीं तीन सैकड़ा तीन दहाई प्लस एक इकाई, एक इकाई बराबर दिया गया था ग्यारह गुणे एक्स स्क्वायर है तो, है तो यक्स का, यक्स का मान क्या होगा, यक्स का मान क्या होगा। अब देखिए यहाँ पे जो इसका ऑप्शन था, ऑप्शन अगर आप चाहें, ऑप्शन की जरूरत ही नहीं है यहाँ पे, ऑप्शन को हमको चाहिए ही नहीं। देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया क्वेश्चन, एक हजार प्लस क्या लिखा गया है, तीन सैकड़ा, और प्लस कितना हो गया, तीन दहाई हो गया, और प्लस क्या बचा, एक इकाई हो गया। क्या हो गया, एक इकाई हो गया।
और बराबर संख्या के मान के बराबर क्या दिया गया है, ग्यारह इंटू एक्स स्क्वायर, यही दिया गया है। अब देखिए एक हजार का मतलब हो गया कि एक हजार कैसे लिखेंगे, ऐसे ही तो लिखा जाता है, एक के बाद कितने जीरो, तीन, तीन सैकड़ा, सैकड़ा मतलब सौ, तो ऐसी संख्या है जिसमें सौ का मल्टीपल हो, सौ का मल्टीपल क्या होगा, तीन, तीन जो है सैकड़े के फॉर्म में अगर हम लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, तीन सौ, और इसी को क्या बोलते हैं, तीन सैकड़ा बोलते हैं, गांव देहातों में आप देखे होंगे। प्लस तीन दहाई, तो तीन दहाई का मतलब दस, तो इसमें दस का गुणज होगा, अर्थात यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा। और प्लस एक इकाई बराबर कितना हो गया, ग्यारह एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे देखिए एक हजार में तीन सौ जोड़े तो कितना हो गया, तेरह सौ, तेरह सौ तीस में जोड़े तो तेरह सौ तीस, और तेरह सौ तीस में एक जोड़े तो कितना हो गया, तेरह सौ इकतीस, बराबर कितना हो गया, ग्यारह एक्स स्क्वायर। अर्थात मैं कह सकता हूं कि सर एक्स स्क्वायर बराबर होगा तेरह सौ इकतीस अपान ग्यारह, और ग्यारह को जब काटेंगे इसमें तो ये आएगा एक सौ इक्कीस, अर्थात ग्यारह इक्कम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह इक्कम फिर ग्यारह। तो यक्स बराबर कितना आ जाएगा, अंडर रूट एक सौ इक्कीस, अंडर रूट एक सौ इक्कीस को लिख सकते हो ग्यारह गुणे ग्यारह, जोड़ा बना एक बाहर आ गया, मतलब यहाँ पे यक्स की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, ग्यारह आ गई। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, कभी-कभी लैंग्वेज बेस पे दे देता है, जैसे हजार का मतलब क्या होता है, तीन जीरो, सैकड़ा का मतलब होता है दो जीरो, दहाई का मतलब होता है एक जीरो, और इकाई का मतलब होता है कोई भी जीरो इसके साथ नहीं होगा। तो ये आपका हो गया हजार, सैकड़ा, दहाई, इकाई। देखिए जैसे आपसे पूछे कि दशांश बताइए, दशांश का मतलब ये होता है कि एक बटे दस, ये क्या है, इसका दशांश है, ठीक है। तो ये चीज आप जानते रहिएगा, ये दशमलव के बाद की संख्या की बात जब हम करते हैं तो वहां पे दशांश, सैकड़ांश, ये सब बातें हम करते हैं। तो सैकड़ांश कहेगा तो सैकड़ांश मतलब नीचे सौ, हजारांश कहेगा या हजारवां भाग कहेगा तो नीचे कितना, एक हजार, एक बटे एक हजार को क्या बोलेंगे, एक बटे एक हजार को बोलेंगे हजारवां भाग, सैकड़वां भाग, तो एक बटे सौ हो जाएगा, दहाइयां भाग एक बटे दस। इस तरीके से आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हंड्रेड होता है तो वहाँ पे हंड्रेड के आगे टी एच लिख जाता है तो उसको बोलते हैं हंड्रेड, तो वो क्या होता है आपका सैकड़ा भाग। चलिए हम आगे की तरफ बढ़ें तो और कुछ क्वेश्चनों की चर्चा यहाँ पे हम कर लेते हैं। कुछ क्वेश्चन इस प्रकार से हैं, देखिए अगली संख्या, अगला, अगला क्वेश्चन है कि सत्तर सत्तर जीरो सात बराबर सात गुणे ten to power x plus सात गुणे ten to power y plus सात गुणे टेन टू पावर जेड, ये जेड है भैया, नहीं तो इसको दो समझ लीजिए, जहां, जहां X Y Z, X Y Z एक धनात्मक, एक क्या है, धनात्मक पूर्ण संख्याएं हैं, धनात्मक पूर्ण संख्याएं हैं, धनात्मक पूर्ण संख्याएं हैं। इसके बाद आगे दिया गया है तो तो two x plus three y plus four z का मान ज्ञात कीजिए, का मान ज्ञात कीजिए। अब ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन को, थोड़ा सा ये क्वेश्चन ठीक ठाक है। जैसे मैं अगर आपसे बात करूं कि जैसे दो सौ इक्यावन है और इसको, इसका मैं रूपांतरण आपसे पूछूं कि स्थानीय मान या प्लेस वैल्यू के रूप में करिए, तो आप जानते हैं कि दो, यहाँ पे दो का स्थानीय मान क्या होगा, तो दो का स्थानीय मान देखो कितनी संख्या है, दो डिजिट। पांच का स्थानीय मान क्या होगा, पचास, एक का स्थानीय मान एक होगा। अब जब जानते हैं कि जब संख्या का रूपांतरण स्थानीय मान में करते हैं तो मैक्सिमम संख्या से हम न्यूनतम संख्या की तरफ उनका सम ऑफ नंबर लिखते हैं। जैसे सबसे पहले क्या है, सबसे बड़ी संख्या दो सौ प्लस क्या है पचास प्लस क्या है एक, तो इनका जब सम कर देंगे तो इसी संख्या के बराबर आएगा कि नहीं आएगा। तो इसका मतलब इनके स्थानीय मान के लिखने का जो असली तरीका है, जो सही तरीका है, उसका मतलब क्या होता है, सबसे पहले क्या लिखेंगे, इकाई सबसे लास्ट में, दहाई इसके बाद, फिर सैकड़ा, फिर हजार, फिर दस हजार, लाख, दस लाख, ऐसे ही लिखते जाते हैं। मतलब मैक्सिमम से मिनिमम की तरफ हम सीरीज को लिखते हैं, पैटर्न को लिखते हैं। इसी तरीके से अगर मैं आपसे बात करूं कि संख्या सत्तर, सात हजार सात सौ सात है, अगर मैं इसका स्थानीय मान आपसे पूछूं तो इसमें बताइए भैया सात, इस सात का स्थानीय मान क्या होगा, तो सर कहेंगे सात के बाद चार डिजिट हैं तो कितना डिजिट बढ़ा देंगे, जीरो, चार जीरो बढ़ा देंगे। फिर देखिए अगर जीरो का मैं स्थानीय मान लूंगा तो जीरो का स्थानीय मान क्या होगा, जीरो होगा, तो हमको जीरो से कोई मतलब नहीं होगा। फिर इस वाले सात का स्थानीय मान निकालोगे तो इस सात के बाद कितने डिजिट हैं, दो, तो दो जीरो बढ़ा देंगे। इस सात के बाद कितने डिजिट हैं, तो एक भी जीरो नहीं, एक भी डिजिट नहीं है तो एक भी जीरो नहीं बढ़ाएंगे। अब हमने बताया था कि जब भी संख्या को हम स्थानीय मान के रूप में रूपांतरित करेंगे तो आप जानते हैं सबसे पहले हम बड़ी संख्या रखते हैं, फिर छोटी, फिर सबसे छोटी। तो सबसे बड़ी संख्या यहाँ पे क्या है, तो कहेंगे सर सत्तर हजार है, तो सत्तर हजार इसे लिख दो। अब प्लस क्या है, सात सौ है, और फिर प्लस क्या है, सेवन है। अब ध्यान दीजिएगा, यही संख्या को जब हमने स्थानीय मान के फॉर्म में हमने लिखा तो हमारी संख्या इस फॉर्म में टूट गई, और इन्हीं संख्या के बराबर हमको दिया गया है सात गुणे ten to power x plus सात गुणे दस की पावर वाई और प्लस सात गुणे दस की पावर जेड। अब देखिए अगर मैं इसका सेकेंड स्टेप थोड़ा सा मैं कन्वर्ट करूं इन फॉर्म में, तो देखिए कैसे करूंगा। सात गुणे कितने जीरो हैं, चार, तो टेन टू पावर फोर, सात गुणे कितने जीरो हैं, दो, दस की पावर दो, और सात गुणे एक होता है तो एक का मतलब क्या होता है, किसी की भी पावर, कोई भी संख्या दुनिया की कोई भी नंबर हो, अगर उस नंबर की जो पावर है वो पावर आपकी क्या हो, जीरो हो, तो उस संख्या का मान क्या होता है, एक होता है। चूंकि हमको इस फॉर्म में लिखना है दस के फॉर्म में, तो हम इस एक के स्थान पे क्या लिख सकता हूं, दस की पावर जीरो, और बराबर क्या हो जाएगा, दस गुणे टेन टू पावर एक्स गुणे प्लस, आगे प्लस है, प्लस सात गुणे ten to power Y plus सात गुणे टेन टू पावर क्या हो गया, जेड हो गया। तो ध्यान दीजिएगा, अब क्या होगी कि जब हमने इसको जो है स्थानीय मान के रूप में परिवर्तित किया तो इस संख्या को हम किससे कोरिलेट करेंगे, इससे करेंगे। इस संख्या को हम इससे करेंगे, इस संख्या को हम इससे कर देंगे। अब देखिए जब हम कंपेयर करेंगे, ध्यान दीजिएगा कब कब वैल्यू कंपेयर की जाती है। जब भी जान लीजिए वेरिएबल देखिए तीन है, यहाँ पे एक्स वाई जेड, वेरिएबल क्या है, तीन है। तो जरा ये बताइए, एक इक्वेशन है वेरिएबल तीन है, तो आप जरा ये बताइए क्या एक इक्वेशन से तीन वेरिएशन निकाला जा सकता है? तो सर आप कहेंगे आपका आंसर होगा नहीं निकाला जा सकता। जैसे जैसे हम कहें कि सर ए माइनस बी आपको दिया गया है दो और बी माइनस सी आपको दिया गया है पांच, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि सर ये बताइए ए बी सी का मान बताइए, तो क्या आप बता पाएंगे? कभी नहीं बता पाएंगे। इसके लिए अगर तीन वेरिएशन है तो तीन तीन समीकरण या तीन इक्वेशन हमारे पास होना अनिवार्य है, तभी बता पाएंगे। तो सर अगर नहीं होगा तो पेपर का जो क्वेश्चन बनेगा वो कहीं ना कहीं छोटा सा क्लू जरूर छोड़ेगा, उस क्लू को हमको पकड़ना है। और वो क्लू क्या हो सकता है, केवल कंपेयर, केवल कंपेयरजेशन कर सकते हैं बस, इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है। तो देखिए जब हमने इसको कंपेयर किया तो यहाँ पे देखिए सात गुणे दस की पावर चार बराबर क्या, सात गुणे दस की पावर एक्स, तो एक्स के स्थान पे क्या है चार, तो एक्स बराबर क्या आ गया चार। सर y बराबर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे देखिए सात गुणे दस की पावर दो बराबर सात गुणे दस की पावर y है, तो y का मान कितना हो जाएगा दो। यहाँ पे सात गुणे दस की पावर जीरो है और यहाँ क्या है सात गुणे दस की पावर z, तो z का मान कितना हो गया जीरो। और हमसे पूछा गया है कि two x plus three y plus four z का मान बताइए। तो टू एक्स, एक्स का मान कितना है four, plus three y, y का मान कितना है दो, प्लस फोर जेड, जेड का मान कितना है जीरो। जब इसको करेंगे तो चार दुनाई आठ, तीन दुनाई छः, चार शून्य शून्य, आठ छः चौदह। तो इस संख्या का मान क्या हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन हम आपको समझा पाए होंगे। अगर समझ में नहीं आया तो वीडियो एक बार जरूर देखिएगा, कमेंट अवश्य करिएगा कि सर ये ये समस्याएं आ रही हैं, जो भी आपको लगे राय सलाह आप बेहिचक दे सकते हैं, कोई समस्या यहाँ पे नहीं है। चलिए हम अगले क्वेश्चन की चर्चा यहाँ पे कर लेते हैं। वो चीज ध्यान रखिएगा, जब भी वेरिएशन हमारे पास दो होंगे तो हमको दो ही क्वेश्चन मिलेंगे, तभी हम क्वेश्चन जो है सॉल्व कर पाएंगे, अदरवाइज सॉल्व नहीं कर पाएंगे। या अगर सॉल्व नहीं कर पाएंगे तो क्वेश्चन ऐसा बनाएगा कि वो कंपैरिजन पे आधारित होगा, तो हम क्या करेंगे, कंपेयर कर करके आंसर निकाल सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन होगा इस तरीके से तो वो जरूर देगा कुछ ना कुछ। अब देखिए, अगर मैं आपसे कहूं कि एक सौ तेईस दशमलव फोर फाइव को स्थानीय मान के रूप में रूपांतरित करिए तो कैसे करेंगे? अब तो आपको समझ में आ ही गया होगा। एक का स्थानीय मान क्या होगा सौ, दो का यहाँ स्थानीय मान क्या होगा बीस, तीन का स्थानीय मान क्या होगा तीन, और प्लस चार का स्थानीय मान क्या होगा चार बटे दस, पांच का स्थानीय मान क्या होगा पांच बटे दस। क्यों होगा? क्योंकि पांच का स्थानीय मान क्यों होगा, सॉरी सौ होगा। क्यों? क्योंकि पांच कितने अंक पे दशमलव लगा है, एक दो, तो नीचे कितना जीरो दो, चार पे देखिए चार बटे दस, एक का स्थानीय मान एक बटे कितनी, कितनी संख्या है, दशमलव के बाद आप जानते हैं दशमलव के पहले क्या होता है, जीरो इधर आता है, और दशमलव के बाद जीरो कहाँ जाता है, नीचे। जितने अंक पे दशमलव लगेगा उतना जीरो नीचे, और यहाँ पे जिस अंक का स्थानीय मान निकाल रहे हो उस अंक के बाद कितनी डिजिट है उतना जीरो। तो ये इसका स्थानीय मान के रूप में क्या हो गया, रूपांतरण हो गया। तो ये क्वेश्चन नहीं था, ये था कि एक कंसेप्ट आपका क्लियर रहे फिर से। चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा है कि नौ के आंतरिक मूल्य, नौ के आंतरिक मूल्य, नौ के आंतरिक मूल्य एवं नौ के अंकित मूल्य, नौ के अंकित मूल्य, नौ के अंकित मूल्य के बीच, के बीच, के बीच में क्या अंतर होगा, क्या अंतर होगा यदि संख्या, यदि संख्या सैंतीस दशमलव four nine, four six nine five, four six nine five हो तो। चलिए इसकी चर्चा हम कर लेते हैं। अब देखिए इसका जो ऑप्शन है, ऑप्शन आपका है आपका, अ, जैसे आपका हो गया आठ दशमलव नाइन वन नाइन, इसके बाद है eight point four nine one, इसके बाद है आपका eighty nine point one nine और लास्ट है नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। अब देखिए ऑप्शन बी हो गया, ऑप्शन सी, ऑप्शन डी। देखिए यहाँ पे अब लैंग्वेज थोड़ा सा यहाँ पे क्या हो गई, डिफिकल्ट हो गई। कैसे डिफिकल्ट हो गई?
अगर मैं आंतरिक मूल्य की बात करूं तो यहां पे क्या हुआ कि आंतरिक मूल्य हमने क्या है पढ़ा ही नहीं है सर, और अंकित मूल्य क्या है ये भी नहीं पढ़ा है। तो ध्यान दीजिएगा, हमने आपको क्लास की शुरुआत में ही बताया कि अंकित मूल्य मतलब क्या होता है, जातीय मान, और जातीय मान को क्या बोलते हैं, फेस वैल्यू। Face value. अगर मैं आपसे बात करूं कि सर आंतरिक मूल्य क्या होता है, आंतरिक मूल्य मतलब प्लेस वैल्यू, और प्लेस वैल्यू मतलब क्या होता है, स्थानीय मान होता है। ठीक है, अगर ये चीज आपको नहीं पता होगा तो ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं आसान होते हुए भी क्या हो जाएगा, कठिनाई भरा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस क्वेश्चन की लैंग्वेज थोड़ा सा टिफिकल्ट है। अब देखिए यहाँ पे जो संख्या दी गई है सैंतीस दशमलव फोर सिक्स नाइन फाइव दी गई है और इसमें पूछा गया है नौ के आंतरिक मूल। तो देखो भैया नौ का तो पहले हम पता कर लें कि नौ का जातीय मान क्या होगा। तो सर ये बताइए नौ का जातीय मान, या मैं कहूँ कि अंकित मूल्य, या मैं कहूँ क्या, या मैं कहूँ कि फेस वैल्यू बताइए। तो इन तीनों चीजों का मान एक होता है। तो नौ कैसे लिखा जाता है, तो कहेंगे सर नौ ऐसे लिखा जाता है चूंकि हमने ऐसे ही पढ़ा है। तो ये नौ का सिंबॉलिक फॉर्म है, जो सिंबॉलिक फॉर्म होता है वही जातीय मान कहलाता है। लेकिन यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूं कि नौ का स्थानीय मान पूछिए तो दशमलव के बाद का स्थानीय मान आप जानते हैं जितने डिजिट पे जी, कितना लगा है डेसिमल, एक दो तीन, तो नीचे कितना जीरो, तीन zero, zero point zero zero nine. अब क्या करेंगे, ये तो इसका क्या हो गया प्लेस वैल्यू, क्या हो गया प्लेस वैल्यू। अब प्लेस वैल्यू और और आपका अंकित मूल्य अर्थात जातीय मान के बीच में डिफरेंस पूछा, डिफरेंस वही चीज, बड़ी राशि से छोटी राशि घटा दीजिए। तो यहाँ पे बड़ी राशि क्या होगी नौ दशमलव जीरो और यहाँ पे क्या है पॉइंट जीरो नाइन। तो हम क्या करेंगे, सब्सट्रैक्ट करेंगे, एक उधार ले जाएंगे, दस से नौ गया एक, यहाँ पे नौ, यहाँ पे नौ दशमलव और नौ यहाँ से उधार जा चुका तो कितना आ गया एट, एट दशमलव एट पॉइंट नाइन नाइन वन। और यहाँ पे देखिए eight point nine nine one, eight point कहीं पर नहीं है तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो अर्थात ऑप्शन नंबर डी को मैं भी लिख सकता था कि आठ दशमलव नौ नौ एक, तो इसका क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, तो आपको उम्मीद करते हैं ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो कैसे कैसे परीक्षाओं में स्थानीय मान जातीय मान से क्वेश्चन पूछे गए हैं उन चीजों की हमने चर्चा कर दी गई है, कर दिया। अब एक सबसे लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ है जो आपके SSC में पूछा गया क्वेश्चन है, चलिए हम उसकी चर्चा कर लेते हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चन ये RAILWAY का पूछ, पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए हम इसको चर्चा कर लिए। देखिए अंकीय मान जातीय मान याद रखिएगा कि ये किससे रिलेटेड होता है, प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू से ही रिलेटेड होता है। क्योंकि जब क्वेश्चन को टफ बनाने की कोशिश करेगा तो क्या करेगा, ऑप्शन टफ करता है, इधर उधर करता है, या तो लैंग्वेज टफ कर देता है जिसके बारे में हम ना सुने हो ना जाने हो। तो आज जान लीजिए। देखिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन क्या है, यदि यदि सैतालीस दशमलव दो पाँच दो पाँच जीरो छः बराबर Four A plus seven B plus आपका two C plus five upon D और आपका है प्लस सिक्स ई दिया गया है, है तो है तो आपको बताना है five A plus three B plus six C plus D plus three E plus three E का मान ज्ञात कीजिए, का मान ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है? इसका मान ज्ञात कीजिए। ऑप्शन लिखने की कोई जरूरत नहीं है, आइए हम इसकी चर्चा यहाँ पे कर देते हैं। देखिए हमारा जो संख्या है वो है सैंतालीस दशमलव टू फाइव जीरो सिक्स। अगर भैया मैं इस संख्या को स्थानीय मान के रूप में तोड़ूँगा तभी मैं इसका आंसर निकाल सकता हूं। क्योंकि यहाँ पे देखिए फिर वही बात फंस गई कि सर यहाँ पे वेरिएबल कितनी है, पाँच वेरिएबल है, इक्वेशन कितना है एक, और जब जब वेरिएबल ज्यादा होंगी इक्वेशन कम होगा। तो SSC का क्वेश्चन हो चाहे रेलवे का क्वेश्चन हो, उसका मात्र एक तरीका है क्या, कंपैरिजन या तुलना, बस इसके इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। तो जब इसका हम कंपेयर करेंगे, जब इसको हम, अब चलिए इसको स्थानीय मान के रूप में तोड़ें तो कैसे तोड़ेंगे, आप जानते हैं चार का स्थानीय मान क्या होगा, चालीस होगा, सात का स्थानीय मान सात होगा, प्लस इसका स्थानीय मान क्या होगा, जैसे मैं कहूं कि सैंतालीस दशमलव दो फाइव जीरो सिक्स, चार का स्थानीय मान चालीस, सात का स्थानीय मान सात, दो का स्थानीय मान दो बटे दस, पांच का स्थानीय मान सर पांच बटे सौ, जीरो का स्थानीय मान जीरो, छह का स्थानीय मान छह बटे एक हजार। छह के बाद कितने अंक पर दशमलव लगा है, दो दो चार, तो यहाँ पे कितना जीरो बढ़ेगा, चार जीरो आपका बढ़ जाएगा। तो मतलब अगर मैं इसको ऐसे लिखना चाहूँ तो ये आपका कितना हो गया चालीस, ये कितना हो गया आपका सात, और प्लस दो को क्या लिख सकता हूँ, दो बटे दस, और पांच को क्या लिख सकता हूँ, पांच बटे सौ, प्लस जीरो मतलब जीरो, इसको लिखने की आवश्यकता नहीं है। छह बटे क्या लिखूंगा, कितने डिजिट पे जीरो है, दो, चार, दशमलव है चार, तो नीचे चार जीरो बढ़ जाएगा, कोई दिक्कत वाली इसमें बात नहीं है। और बराबर इस संख्या को क्या लिखा गया है, four A plus seven B plus two C plus five upon D, और प्लस क्या दिया गया है, सिक्स ई दिया गया है। क्या दिया गया भैया, सिक्स ई दिया गया है। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे अगर हम आपसे कहें कि सर तुलना करिए, तो देखो कुछ इनसे तुलना उसी से होगी, आप जानते हैं पहली संख्या से पहली संख्या का, दूसरी संख्या से दूसरी संख्या से, और आप ये भी देख रहे होंगे कि इसकी कुछ प्रकृति इससे मैच खा रही, चूंकि चार यहाँ पर भी है, चार यहाँ पर भी है। अब अगर हम आपसे पूछें कि सर यहाँ पे क्या होगा, तो फोर ए बराबर मैं क्या लिख सकता हूँ, चालीस, तो ए बराबर कितना आ जाएगा, दस।
अगर मैं आपको कहूं कि सेवन बी बराबर क्या होगा, तो सेवन बी बराबर सात, तो बी बराबर कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। इसी तरीके से अगर मैं पूछूं कि टू सी बराबर क्या होगा, तो दो बटे दस हो जाएगा, तो सी का मान कितना आ जाएगा, एक बटे दस। कितना हो जाएगा भैया, एक बटे दस। इसी तरीके से मैं आपसे कहूं कि फाइव अपॉइंट डी बराबर क्या होगा, तो कहेंगे सर पांच बटे कितना हो जाएगा, सौ, पांच से पांच कैंसिल, और डी बराबर कितना आ जाएगा, सौ आ जाएगा। और अगर मैं आपसे पूछूं कि सिक्स ई, सिक्स ई बराबर कितना है, तो कहेंगे सर सिक्स अपान कितना हो गया, दस हजार। अब देखिए सिक्स से सिक्स कैंसिल हो जाएगा, ई बराबर कितना हो जाएगा, वन अपान कितना, दस हजार। अब देखिए हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है। देखो अगर इसको हम और परिवर्तित कर दें तो जीरो पॉइंट क्या होगा, वन होगा, डी का मान कितना होगा, सौ होगा ही होगा, ई का मान कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो जीरो, कितने अंक पे है, चार, तो चार आपके चार अंक पे क्या लगेगा, दशमलव लग जाएगा। कितने अंक पे, चार अंक पे। अब हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, five A plus three B plus six C plus six C plus D plus क्या है, थ्री ई। तो देखो फाइव ए, ए का मान कितना है, दस है, प्लस थ्री बी, बी का मान कितना है, वन, सिक्स सी, सी का मान कितना, एक बटे दस, मैं कह सकता हूँ जीरो पॉइंट वन, प्लस डी का मान कितना है भैया, सौ है, प्लस थ्री ई, ई का मान कितना है, जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन। कितने पे लगा है, चार अंक पे। अब इसको और ज्यादा जब डिटेल में कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टी, ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा सिक्स पॉइंट वन, ये हो जाएगा आपका क्या, जीरो पॉइंट सिक्स, और ये हो जाएगा हंड्रेड, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो आपका थ्री हो जाएगा। अब इस संख्या को लाके जोड़ो तो देखो ये सौ है, इंटीजर पार्ट पहले जोड़ लो तो इंटीजर कितना है, सौ प्लस पचास डेढ़ सौ, तीन कितना हो गया, एक सौ तिरपन हो गया। कितना हो गया भैया, एक सौ तिरपन हो गया, एक सौ तिरपन पॉइंट जीरो। देखो हमने क्या किया, पहले इंटीजर को अलग जोड़ लिया, तो इंटीजर हमारे क्या है, सौ तीन और पचास, कितना हुआ एक सौ तिरपन। अब डेसिमल को जोड़ लेते हैं, यहाँ पे क्या है जीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। आगे देखिए क्या है, पॉइंट जीरो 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 थ्री, तो इसके आगे भी जीरो चाहे जितना बढ़ा दें कोई मान पे दिक्कत नहीं आती है। क्या पूछा है, इनका प्लस पूछा है, एडिशन पूछा है, प्लस कर दो। यहाँ पे कितना आ गया, तीन जीरो जीरो सिक्स, और ये आपका कितना हो गया, तीन फाइव। तो यही इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो ये इसका क्या है, स्थानीय मान के ये कुछ क्वेश्चन आपके सामने हमने डिस्कस कर लिया डिटेल में। अब देखिए आपका जो अगला टॉपिक है, एक छोटा सा टॉपिक है, उसका भी हम डिस्कशन कर देना चाह रहे हैं यहीं पे। तो स्थानीय मान, जातीय मान, उम्मीद करते हैं आपको बेहद समझ में आया होगा। तो चलिए आइए कुछ क्वेश्चन की और भी चर्चा कर लेते हैं हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट से रिलेटेड। ठीक है भाई, देख लीजिए कहीं कोई समस्या हो स्क्रीनशॉट या कुछ भी आप ले सकते हैं। ठीक है, चलिए तो हमने बताया कि जब वेरिएबल अधिक हो, इक्वेशन कम हो, तो उसका मात्र एक तरीका है कंपेयर, अर्थात तुलना। बिना तुलना करे आप उसका आंसर नहीं निकाल सकते। तो ये क्वेश्चन थोड़ा ठीक-ठाक लेवल का रहा होगा, आपको अच्छा लगा होगा। चलिए अब कभी-कभी परीक्षाओं में छोटे-मोटे क्वेश्चनों पूछ लेते हैं कि योज्य प्रतिलोम क्या होते हैं या गुणात्मक प्रतिलोम क्या होते हैं। जैसे कोई भी परिमेय संख्या आपको दी जाए, जैसे आपसे कहा जाए, क्या पूछेगा, मान लो हम एक लिस्ट के थ्रू आपको समझा दे रहे हैं, संख्या हो और आपसे क्या पूछेगा, योज्य प्रतिलोम। क्या पूछेगा, योज्य प्रतिलोम। फिर आपसे क्या पूछ सकता है, गुणात्मक प्रतिलोम, गुणात्मक प्रतिलोम। अब देखिए ध्यान से, जैसे कोई भी संख्या हो, ऐसे समझ लीजिए एक बढ़िया सा, देखिए भाई अपना प्रेम आशीर्वाद ऐसे बनाए रखेंगे तो जस जल्द से जल्द ही डिजिटल बोर्ड की भी व्यवस्था हो जाएगी और उसके बाद फिर पीएनजी चलेगी, टका टका आंसर आता रहेगा, हम लोग सॉल्व करते रहेंगे, आपस में मजा भी आएगा। चलिए देखिए, अगर कोई परिमेय संख्या मान लो है दो बटे क्या है तीन है, फिर माइनस पाँच बटे तीन है, या सात बटे आठ है, या हम कहें नौ है, और या मैं कहूँ कि माइनस दस है। तो जरा ये बताइए, अगर मैं उसका योज्य प्रतिलोम पूछूँ तो और गुणात्मक प्रतिलोम पूछूँ तो वो क्रमशः क्या-क्या हो सकते हैं, इस बात को ध्यान से समझ लीजिएगा। योज्य प्रतिलोम मतलब होता है कि जो संख्या जैसे लिखी गई है उसको ऐसे लिख दो। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा, दो बटे तीन। क्या लिखा, दो बटे तीन। ये संख्या पांच बटे तीन है तो ऐसे पांच बटे तीन लिख दीजिए। सात बटे आठ है, सात बटे आठ लिख दीजिए। नौ लिखा है, नौ लिख दीजिए। दस लिखा है तो दस लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। योज्य प्रतिलोम का मतलब ये हो गया कि जो संख्या जैसे है वैसे लिख दीजिए उसी फॉर्म में। बस ध्यान रहे, अगर संख्या पॉजिटिव है तो यहाँ पे निगेटिव कर दीजिए, निगेटिव है तो क्या कर देंगे, पॉजिटिव। चूंकि पॉजिटिव लिखा नहीं जाता है लेकिन आप समझ जाइए, इसलिए आपके सामने मैं लिख रहा हूं। और यहाँ पे देखो ये संख्या माइनस में नहीं है, चूंकि माइनस माइनस अब क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और जब प्लस में आ जाएगा तो यहाँ पे क्या कर देंगे, माइनस लगा देंगे। ये देखो क्या है, प्लस में है तो यहाँ लगा दिए माइनस, ये माइनस में है तो यहाँ पे क्या होगा, प्लस होगा। प्लस लिखा नहीं जाता इसलिए प्लस क्या कर देंगे, हटा देंगे। ये इन संख्याओं का क्या है, योज्य प्रतिलोम। अगर हम गुणात्मक प्रतिलोम की बात करें तो गुणात्मक प्रतिलोम क्या होता है, इसमें क्या होती है, संख्या पलट हो जाती है, क्या हो जाती है, व्युत्क्रम हो जाती है, विलोमानुपाती रूप में आ जाती है।
यहाँ पे देखो दो बटे तीन है तो आप क्या लिखेंगे, तीन बटे दो। ध्यान दीजिएगा, योज्य का मतलब होता है कि जो संख्या जिस फॉर्म में है वैसे इसको लिख दो, बस पॉजिटिव है तो निगेटिव कह दो, निगेटिव है तो पॉजिटिव कह दो, वही इसका क्या होगा, योज्य प्रतिलोम होगा। लेकिन गुणात्मक प्रतिलोम की बात करें तो गुणात्मक प्रतिलोम का मतलब ये हो गया कि संख्या को पलट दीजिए। तो देखो दो बटे तीन था, हमने तीन बटे दो लिख दिया, पांच बटे तीन था तो तीन बटे पांच लिख दिया। और संख्या सात बटे आठ है, यहाँ पे देखो क्या है, माइनस और क्या है, माइनस। तो देखो अगर इस संख्या को मैं थोड़ा सा कैलकुलेट करूंगा तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा कहीं ना कहीं, तो ये तो सात बटे आठ है तो है। तो देखो सात बटे आठ लिखा गया है तो हम क्या लिख देंगे, आठ बटे सात। यहाँ पे देखिए नौ लिखा गया है तो नौ के नीचे आप जानते हैं नौ को जब हम पलटेंगे तो नौ के नीचे एक होबे करता है, इसको चाहे लिखा जाए चाहे ना, और जब इसको पलटेंगे तो एक बटे नौ हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, एक बटे नौ। और ये संख्या माइनस दस है, क्या है, माइनस दस है, तो माइनस दस के नीचे एक लगा सकते हैं ना, तो एक बटे क्या हो जाएगा, दस माइनस का, तो ये क्या हो जाएगा आपका एक बटे दस। दिक्कत क्या है इन दोनों में, कोई दिक्कत नहीं है। जो संख्या जैसे है वैसे लिखिए, प्लस में है तो प्लस में माइनस कर दो और माइनस है तो प्लस में कर दो। और इसमें क्या होगा, संख्या क्या होगी, हर को अंश में बदल दिया जाएगा, अंश को हर में, बस पॉजिटिव है तो पॉजिटिव में रहेगा, निगेटिव है तो निगेटिव में रहेगा, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव में रहेगा, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव में, निगेटिव में है तो हम क्या कर देंगे, निगेटिव में। यही इसका योज्य प्रतिलोम और गुणात्मक प्रतिलोम है। बस आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।